जीके मस्ती एमएस में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। लूसेंट ऑप्शनल से जो बारहवां टॉपिक चल रहा था उसमें सौ क्वेश्चन हो गए थे मुगल काल के बारहवां टॉपिक 1526 से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक। और किरण बुक से भी सारे राजाओं का एक्सप्लेन हो गया था औरंगजेब तक। आज इसमें 101 से लेकर 120 तक क्वेश्चन होंगे और किरण बुक से मुगल शासन व्यवस्था होगी। तो पहला क्वेश्चन है, किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? तो औरंगजेब जब बादशाह था तो इसके अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे। अब मुगल शासन व्यवस्था देखते हैं, फिर शेष क्वेश्चन देखेंगे जो उन्नीस इसके बचे हुए हैं। लिखा है मुगल शासन प्रणाली भारतीय तथा विदेशी, मुगल शासन प्रणाली भारतीय तथा विदेशी प्रणालियों के सम्मिश्रण से बनी थी। मुगल शासन प्रणाली भारतीय तथा विदेशी, खास करके इराकी अब्बासिद खलीफा या मिस्र के फातिमी खलीफा के नियमों के अनुसार प्रणाली बनी थी। इराकी अब्बासिद खलीफा का या मिस्र के फातिमी खलीफा के नियमों का अनुसरण। अगला है, या या भारतीय वातावरण में अरबी फारसी प्रणाली थी। मुगल काल की राजभाषा फारसी थी तथा दरबार में इसे सर्वश्रेष्ठ स्थान प्राप्त था। मुगल काल में फारसी की दो शैलियाँ, भारतीय एवं ईरानी शैली का विकास हुआ। इसमें भारतीय शैली का प्रवर्तक अबुल फजल था। बाबर से लेकर औरंगजेब तक सभी मुगल शासकों ने फारसी भाषा और साहित्य को संरक्षण प्रदान किया। शासन का अधिपति बादशाह था। वह प्रधान सेनापति, न्याय व्यवस्था का सर्वोच्च अधिकारी, इस्लाम का संरक्षक एवं जनता का आध्यात्मिक नेता होता था। अकबर कालीन मुगल राजत्व सिद्धांत की स्पष्ट व्याख्या मुगल राजत्व सिद्धांत की स्पष्ट व्याख्या अबुल फजल ने आईने अकबर अकबरी में की है। अबुल फजल ने राजत्व के संबंध में लिखा है कि राजत्व ईश्वर का अनुग्रह है या उसी व्यक्ति को प्राप्त होता है जिस व्यक्ति में हजारों गुण एक साथ विद्यमान हों। अर्थात राजसत्ता परमात्मा से फूटने वाला तेज और विश्व प्रकाशक सूर्य की एक किरण है। अकबर राजतंत्र को धर्म एवं संप्रदाय से ऊपर मानता था। उसने रूढ़िवादी इस्लामी सिद्धांत के स्थान पर सुलह कुल की नीति अपनाई। सुलह कुल मुगल प्रशासन सैन्य शक्ति पर आधारित एक केंद्रीकृत व्यवस्था थी जो नियंत्रण एवं संतुलन पर आधारित थी।
मंत्रिपरिषद को विजारत कहा जाता था। वकील ए मुतलक वकील ए मुतलक बादशाह के बाद शासन प्रबंधन करने वाला सबसे बड़ा राज कर्मचारी वकील था। इसे बाद में वजीर कहा जाने लगा। इसे मंत्रियों को नियुक्त करने एवं पदच्युत करने का अधिकार था। अकबर ने बैरम खां के बाद इस पद को समाप्त कर इसे दीवान, मीर बख्शी, मीर समन एवं सद्र चार अलग भागों में बांट दिया। दीवान या वित्त मंत्री या आर्थिक विषयों में बादशाह का प्रतिनिधित्व करता था, प्रतिनिधि था। वह शाही खजाने का प्रबंध और उसके हिसाब की जांच करता था। कर विभाग उसके अधीन था। अकबर के समय पहले मुजफ्फर खां एवं बाद में राजा टोडरमल को दीवान नियुक्त किया गया। मुजफ्फर खां, राजा टोडरमल। इसके दो सहायक थे, दीवान ए खालसा एवं दीवान ए जागीर। मीर बख्शी मीर बख्शी सेना के सभी अधिकारियों की तनख्वाह की जांच मीर बख्शी करता था। वह सेना में राजकीय नियमों को भी जारी करता था तथा घोड़ों को दागने तथा मनसबदारों के अधिकार में रहने वाले सैनिकों की संख्या निश्चित करता था मीर बख्शी। दो अन्य बख्शी होते थे, बख्शिए हुजूर एवं बख्शिए शाहगिर्द पेशा। बख्शिए हजूर एवं बख्शिए शाहगिर्द पेशा। अगला है प्रधान काजी। प्रधान काजी या प्रधान न्यायाधीश था। काजी उल कुजात फौजदारी मुकदमों का मुस्लिम विधान के अनुसार फैसला करता था। वह प्रांत, जिला तथा नगर के काजियों की नियुक्त करता था। इसके सहायक मुफ्ती होते थे। मुहतसिब मुहतसिब क्या है? इसका कर्तव्य था मुहतसिब का कि शरीयत में मना किए गए कार्यों को करने से लोगों को रोके तथा साधारणतः जनता के दुष्चरित्रता को रोके। इनकी नियुक्ति औरंगजेब ने की थी मुहतसिब की। प्रधान सद्र यानी सद्र उस सुदूर, प्रधान सद्र या धार्मिक धन संपत्ति तथा दातव्य विभाग का प्रधान होता था, या धार्मिक धन संपत्ति तथा दातव्य विभाग का प्रधान होता था। मुगल काल में प्रधान विभाग, देखिए आय व्यय विभाग ये दीवान करता था, सेना तथा वेतन विभाग ये मीर बख्शी देखता था, शाही परिवार का प्रबंध ये खान सासा सामा करता था, न्याय विभाग ये काजी देखता था, दान देने का विभाग ये सद्र कहलाता था, प्रजा के चरित्र एवं धर्म का निरीक्षण मुहतसिब करता था, राज्य सचिव ये मुसारिफ करता था। नाजिरे बयूतात नाजिरे बयूतात ये शाही कारखाने का अधीक्षक होता था। नाजिरे बयूतात। मीर आतिश ये तोप खाने का निरीक्षक होता था। दरोगा ए डाक ये चौकी डाक अधीक्षक होता था। नौसेना अधीक्षक ये मीर बहर है। वन अधीक्षक ये मीर बर है। उत्सवों आदि का प्रबंधक मीर तोजक है। शाही पत्रों को लिखने वाला मीर मुंशी है। अगला है प्रांतीय प्रशासन। तो प्रांतीय प्रशासन में प्रांतीय शासन का सर्वोच्च अधिकारी सूबेदार होता था। सूबे का वित्त अधिकारी दीवान होता था। सूबे की सेना की देखभाल बख्शी करता था। सूबे की घटनाओं को नियंत्रित करता कोतवाल था। वाकई ए नवीस सूबे के गुप्तचर विभाग का प्रधान था वाकईया ए नवीस। सूबे का न्याय अधिकारी सदर और काजी होता था। मुगल साम्राज्य बटा था इस प्रकार, सूबा, फिर सरकार यानी जिला, फिर परगना, फिर दस्तूदर ग्राम यानी मावदा या दी, और फिर नागला यानी छोटी बस्ती। ये था सूबा, सरदार, परगना, दस्तदर ग्राम, मावदा या दी, नागला यानी छोटी बस्ती। सरकार जिला का शासन, फौजदार या जिले का एक प्रमुख सैनिक अधिकारी होता था। अमल गुजार यानी या जिले की माल गुजारी एकत्र करता था। बीती कच्ची या कृषि संबंधी जरूर कागजात एवं आंकड़े तैयार करता था। खजानदार या जिले का खजांची था। परगना का शासन, परगना का शासन में पांच लोग होते थे, सिकदार, आमिल, फोतदार, कानूनगो, कारकुन। सिकदार परगने में शांति तथा सुव्यवस्था की स्थापना के अतिरिक्त काश्तकारों द्वारा खजाने में जमा करने के लिए लाए गए मालगुजारी के रुपयों को भी संभालता था सिकदार। परगना का चित्र अधिकारी आमिल होता था और फोतदार या परगने का खजांची होता था फोतदार। कानूनगो या पटवारियों का प्रधान होता था कानूनगो। कारकुन कारकुन ये उत्पादन योग्य भूमि, पैदावार, मालगुजारी वसूली, बकाया आदि बातों का लेखा रखते थे कारकुन। तो ये तो परगना के शासन थे, सिकदार, आमिल, फोतदार, कानूनगो, कारकुन। अब पॉइंट बाई पॉइंट है। कोतवाल नगर के शासन का प्रधान होता था कोतवाल। गांव का मुख्य अधिकारी ग्राम प्रधान होता था, जिसे खुत या मुकदम या चौधरी कहा जाता था।
मनसबदारी प्रथा मुगलकालीन सेना संगठन मनसबदारी प्रथा कहलाती थी। मनसबदारी प्रथा मुगलकालीन सेना संगठन मनसबदारी प्रथा कहलाती थी। अकबर ने मनसबदारी प्रथा का वैज्ञानिक ढंग से यथाशक्ति संगठन किया। साधारणतः मनसब का अर्थ पद अथवा प्रतिष्ठा होता था। अकबर के शासनकाल में सबसे कम मनसब दस का तथा सबसे ऊंचा मनसब दस हजार का था। सबसे कम मनसब दस का तथा सबसे ऊंचा मनसब दस हजार का। अकबर के शासनकाल के अंतिम दिनों में इसे बारह हजार कर दिया गया। पाँच हजार से ऊपर के मनसब शहजादों के लिए सुरक्षित थे। पाँच सौ से पच्चीस सौ तीस तक मनसबदार उमरा, तीन हजार तथा उसके ऊपर के मनसबदार उमरा ए आजम तथा पाँच हजार से ऊपर के मनसबदार सवार कहलाते थे। मनसबदारों को वेतन में नगद रकम मिलती थी। वेतन में जागीरें भी दी जाती थीं। मनसबदार के घोड़ों को दाग लगाया जाता था। मनसबदार का जात एवं सवार दो दर्ज, दर्जे दिए जाते थे। जात से पता चलता है कि कितनी संख्या में हाथी, घोड़े तथा सामान ढोने की बैलगाड़ी किसी मनसबदार को रखनी है। सवार से दर्जे का बोध होता था कि मनसबदार को कितनी संख्या में घुड़सवार रखने हैं। यदि जात एवं सवार बराबर हों तो प्रथम श्रेणी, यदि सवार जात से कम हो तो द्वितीय श्रेणी तथा यदि सवार जात से आधे से कम हो तो तृतीय श्रेणी कहा जाता था। दुह अस्पा दुह अस्पा वह मनसबदार होता था जिसे निर्धारित घुड़सवार के साथ साथ उतने ही घोड़े रखने पड़ते थे। दुह अस्पा। सिंह अस्पा वह मनसबदार होता था जिसे दुगने घोड़े रखने पड़ते थे, उसे सिंह अस्पा कहते थे। यह प्रथा जहांगीर ने प्रारंभ की थी। सर्वप्रथम यह पद महर महरबत खां को दिया गया था। सिंह अस्पा और दो अस्पा की प्रथा। अच्छा, मुगल सेना पांच भागों में विभाजित थी: पैदल, घुड़सवार, तोपखाना, हाथी और जल सेना। पैदल सेना दो प्रकार के थे, एक थे आहसाम, दूसरा था सेहबंदी। आसाम इनके पास तलवार एवं छोटा भाला होता था। पैदल सेना दो प्रकार थी थी आयसाम एवं सेहबंदी। तो आयसाम इनके पास तलवार एवं छोटा भाला होता था। सेहबंदी ये फौजियों की अपेक्षा नागरिक पुलिस का काम करते थे। अच्छा, घुड़सवार भी दो प्रकार के होते थे, बरगीर एवं सिलेदार। बरगीर ये घुड़सवारों को साज का सारा सामान सरकार से मिलता था और सिलेदार ये अपने घोड़े तथा अस्त्र शस्त्र स्वयं लाते थे। इनको बरगीर से अधिक वेतन मिलता था। सिलेदार।
मुगल तोपखाना जिंसी तथा दस्ती नामक दो विभागों में बटा था। जिंसी तथा दस्ती नामक दो विभागों में बटा था। मुगल अपनी निजी जल सेना नहीं रखते थे। नावों का निरीक्षक मीर बहाल कहलाता था। नावों का निरीक्षक मीर बहाल कहलाता था। शाहजहां के शासनकाल में सरकार एवं परगना के मध्य चकला नाम की एक नई इकाई की स्थापना की गई। शाहजहां के शासनकाल में चकला, सरकार एवं परगना के मध्य। औरंगजेब के समय में असद खान ने सर्वाधिक इकतीस वर्षों तक, असद खान ने सर्वाधिक इकतीस वर्षों तक दीवान के पद पर कार्य किया औरंगजेब के समय में। शेरशाह द्वारा भू राजस्व हेतु अपनाई जाने वाली पद्धति राई का उपयोग अकबर ने भी किया था। राई का राई का उपयोग अकबर ने भी किया था। अकबर के द्वारा करोड़ी नामक अधिकारी की नियुक्ति पंद्रह ईस्वी में की गई। इसे अपने क्षेत्र से एक करोड़ दाम वसूल करना होता था। दहसाला व्यवस्था 1580 ईस्वी में अकबर ने दहसाला नाम की नवीन कर प्रणाली प्रारंभ की। इस व्यवस्था को टोडरमल बंदोबस्त भी कहा जाता है। यह रैयतवाड़ी व्यवस्था थी जिसमें किसान सीधे ही प्रतिवर्ष लगान देने के लिए उत्तरदायी होते थे। इस व्यवस्था का वास्तविक प्रेरणा टोडरमल था। इसके अंतर्गत अलग अलग फसलों के पिछले दस वर्ष के उत्पादन और उसी समय के प्रचलित मूल्यों का औसत निकालकर उस औसत का एक बटे तीन हिस्सा राजस्व के रूप में वसूला जाता था, जो नगद रूप में होता था। इस प्रणाली में एक बटे दस भाग हर वर्ष वसूल, वसूला जाता था, जिसे माल ए हरसाला कहा जाता था। अब इस व्यवस्था में भूमि को चार भागों में बांटा जाता था। एक भूमि होती थी पोलज, दूसरा होता था परती, तीसरा होता था चाचर और चौथी होती थी बंचर। तो पोलज वो जमीन होती थी जिसमें इसमें प्रत्येक वर्ष नियमित रूप से खेती होती थी। परती वो जमीन होती थी इसमें उर्वरता प्राप्त करने के लिए एक या दो वर्ष के अंतराल पर खेती की जाती थी। चाचर इस भूमि पर तीन से चार वर्ष के अंतराल पर खेती की जाती थी और बंजर या खेती योग्य भूमि नहीं थी, अतः इस पर लगान नहीं वसूला जाता था। कृषक तीन प्रकार के होते थे मुगल काल में। कृषक तीन प्रकार के होते थे, खुदकास्त, पाही कास्त, मुजारियन। खुदकास्त वो होते थे जो उसी गांव की भूमि पर खेती करते थे जहां वो निवास करते हैं। पाही कास्त वो किसान होते थे जो दूसरे गांव जाकर बटाईदार के रूप में कृषि कार्य करते थे। और मुजारियन वो होते जो खुदकास्त कृषकों से भूमि किराए पर लेकर कृषि कार्य करते थे।
खुदकाश्त कृषकों से भूमि किराए पर लेकर। मुगल काल में भूमि कर के आधार पर भूमि का विभाजन होता था। कर के आधार पर भी भूमि विभाजित होती थी। खालसा भूमि, जागीर भूमि और सयूर गाल भूमि। तो खालसा भूमि या शाही भूमि थी। जागीर भूमि प्रमुख व्यक्तियों को वेतन के रूप में दी गई जाने वाली भूमि जागीर भूमि। सयूर गाल, इसे मदद ए मास भी कहते थे। तो सयूर गाल भूमि जो होती थी वो अनुदान में दी गई लगान मुक्त भूमि सयूर गाल कहती है, इसे मिल्क भी कहा जाता था। पंद्रह सौ सत्तर इकहत्तर ईस्वी में टोडरमल ने खालसा भूमि पर भू राजस्व की नवीन प्रणाली जब्ती प्रारंभ की। इसमें कर निर्धारण की दो श्रेणी थी, एक को तखसीस एवं दूसरे को तहसील कहते थे। तखसीस एवं दूसरे को तहसील कहते थे। औरंगजेब ने अपने शासनकाल में नस्क या कनकृत प्रणाली को अपनाया और भूराजस्व की राशि को उपज का आधा कर दिया। यह एक प्रकार से ठेकेदारी व्यवस्था थी। कनकृत प्रणाली को दानाबंदी भी कहा जाता था। कनकृत प्रणाली को दानाबंदी भी कहा जाता था। मुगल काल में कर निर्धारण की अन्य प्रणालियां भी प्रचलित थी। बटाई अथवा गल्ला बख्शी, इसे मावोली भी कहा जाता था। बटाई अथवा गल्ला बख्शी, इसे मावोली भी कहा जाता था। कर निर्धारण की अन्य प्रणालियां भी प्रचलित थी, जैसे बटाई अथवा गल्ला बख्शी, इसे मवाली भी कहते थे। अगला है, बटाई प्रणाली में राजस्व राजस्व निर्धारण तीन प्रकार से होता था। खेत बटाई, लंक बटाई, राशि बटाई। तो खेत बटाई जैसे फसल तैयार होते ही खेत का बंटवारा हो जाता था तो इसे खेत बटाई मतलब कर निर्धारित कर दिया था। लंक बटाई, फसल काटने के बाद गट्ठरों का बंटवारा होता था तो लंक बटाई। राशि बटाई, इसमें अनाज का बंटवारा होता था। अकबर ने सूर्य की गणना पर आधारित इलाही संवत प्रचलित किया, जिसे फसली संवत भी कहा जाता था। क्षेत्रफल की इकाई बीघा मानी जाती थी। अकबर ने भूमि को, भूमि की पैमाइश हेतु पाँच सौ छियासी ईस्वी में सिकंदरी गज यानी उनतीस अंगुल या बत्तीस इंच के स्थान पर इलाही गज यानी इकतालीस अंगुल या साढ़े तैंतीस इंच को प्रचलित किया। मुगलकालीन अर्थव्यवस्था का आधार चांदी का रुपया था। दैनिक लेन देन के लिए तांबे के दाम का प्रयोग होता था। एक रुपये में चालीस दाम होते थे। सबसे बड़ा सिक्का संसब सोने का होता था। संसब स्वर्ण का सबसे प्रचलित सिक्का इलाही था। जहांगीर ने अपने समय में सिक्कों पर अपनी आकृति बनवाई तथा उस पर अपना एवं नूरजहां का नाम अंकित करवाया। आना सिक्के का प्रचलन शाहजहां ने करवाया था। मुगल काल में रुपये की सर्वाधिक ढलाई औरंगजेब के समय में हुई। भूराजस्व के अतिरिक्त हिंदुओं से जजिया तथा मुसलमानों से जकात नामक कर वसूल किए जाते थे। पंद्रह सौ चौसठ ईस्वी में अकबर ने जजिया की वसूली समाप्त कर दी थी। जजिया कर को सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में औरंगजेब ने पुनः लागू कर दिया। इसका निर्धारण तीन श्रेणियों में किया गया था। नंबर एक, दस हजार दिरहम से अधिक संपत्ति वालों को अड़तालीस दिरहम प्रतिवर्ष। दस हजार से अधिक जिनका आमदनी दिरहम, जिनकी आमदनी प्रतिवर्ष है तो अड़तालीस दिरहम प्रतिवर्ष देंगे। दो सौ दिरहम से अधिक दस हजार दिरहम तक के संपत्ति वालों से चौबीस दिरहम प्रतिवर्ष। दो सौ दिरहम से अधिक और दस हजार दिरहम तक के संपत्ति वालों से चौबीस दिरहम प्रतिवर्ष और दो सौ दिरहम से कम संपत्ति वालों से बारह दिरहम प्रतिवर्ष। जकात मुसलमानों से उनकी संपत्ति का, ये तो था मतलब ये जजिया कर जो था इसके बारे में बताया गया। जकात मुसलमानों से उनकी संपत्ति का ढाई प्रतिशत प्रतिवर्ष लिया जाता था जकात। मुगल काल में सीमा शुल्क, पेशकश, वजर आदि भी प्राप्त होते थे। सीमा शुल्क यानी चुंगी की दर वस्तु के मूल्य का ढाई प्रतिशत होती थी सीमा शुल्क। कालांतर में यह दर तीन पॉइंट पाँच प्रतिशत हो गई थी। मुगल काल में आयात निर्यात पर साढ़े तीन प्रतिशत तथा स्वर्ण चांदी पर दो प्रतिशत कर लिया जाता था। मुगल काल में खाद्य पदार्थों में गेहूं, चावल, बाजरा और दाल, दाल मतलब पलसेती मुख्य थे खाद्य पदार्थों में। आगरा के निकट बयाना तथा गुजरात में सरखेज से अच्छे किस्म की नील पैदा होती थी। आगरा के निकट बयाना, गुजरात में सरखेज। भारत में तंबाकू का प्रचलन 1604 ईस्वी के लगभग पुर्तगालियों द्वारा हुआ था। इसी समय मक्का की उपज प्रारंभ की गई। मुगल काल में गन्ना, कपास, नील, रेशम आदि फसलों का उत्पादन होता था, जिन्हें तिजारती यानी नकदी तथा उत्तम फसलें कहा जाता था। तिजारती। मुगल काल में थोक व्यापारियों को सेठ, बोहरा एवं मोदी कहा जाता था। थोक व्यापारियों को सेठ, बोहरा एवं मोदी कहा जाता था तथा खुदरा व्यापारियों को वानिक कहते थे। मुगल काल में निर्यात की वस्तुएं थीं नील, सोरा, अफीम तथा सूती वस्त्र। निर्यात की वस्तुएं थीं नील, सोरा, अफीम तथा सूती वस्त्र। मुगल काल में आयात की वस्तुएं थीं स्वर्ण, चांदी, कच्चा रेशम, घोड़े। आयात की वस्तुएं थीं स्वर्ण, चांदी, कच्चा रेशम, घोड़े। अच्छा, सोरा कोरोमंडल तट एवं बिहार में उत्पादित होता था। सोरा जो है कोरोमंडल तट एवं बिहार में उत्पादित होता था सोरा। मुगल काल में सोने चांदी का आयात इतना बढ़ गया था कि बर्नियर ने लिखा है, बर्नियर एक इतिहासकार, उन्होंने लिखा है कि विश्व के प्रत्येक भागों में चक्कर लगाने के बाद सोना चांदी भारत में दफन हो जाता है।
मुगल काल में रहने वाले, अगला पॉइंट है, मुगल काल में गांव में रहने वाले अस्थायी रूप से व्यापारी को, व्यापार को विछैती या विछायत कहते थे और जो गांव तक ही अपना व्यापार सीमित रखते थे वो सहधानी कहलाते थे। बिछैती या सहदानी मतलब जो गांव में रहने वाले व्यापार को विछैती कहते थे और जो गांव तक ही अपना व्यापार सीमित रखते थे वो सहदानी कहलाते थे। समुद्री व्यापार में संलग्न मुस्लिम व्यापारी ख्वाजा या बोहरा कहलाते थे। मुस्लिम व्यापारी ख्वाजा एवं बोहरा प्रमुख थे। मुगल बादशाह सभी आयातों एवं निर्यातों पर साढ़े तीन प्रतिशत चुंगी लेते थे। मुगल काल में वस्तु विनिमय का माध्यम हुंडी था। हुंडी हुंडी एक प्रकार का अल्पकालीन ऋण था या वह चिट्ठी होती थी जिसका भुगतान एक निश्चित अवधि के बाद कुछ कटौती करके किया जाता था। हुंडी। अठारहवीं शताब्दी में बंगाल एवं गुजरात में ऋण प्रदान करने की एक नई व्यवस्था प्रारंभ हुई जिसे ददनी यानी अग्रिम संविदा एवं पेशगी कहा जाता था। ददनी या अग्रिम संविदा एवं पेशगी कहा जाता था। बाबर ने काबुल में चांदी का सारुख तथा कंधार में बाबरी मुद्रा प्रचलित किया था। बाबर ने काबुल में चांदी का सारुख तथा कंधार में बाबरी मुद्रा प्रचलित किया था। शेरशाह की मुद्रा व्यवस्था अत्यंत विकसित थी। उसने शुद्ध चांदी का रुपये यानी 180 ग्रेन तथा तांबे का दाम एक सौ, तीन सौ अस्सी ग्रेन प्रचलित किया था। अकबर ने अपने कार्यकाल के प्रारंभ में मुहर नामक स्वर्ण मुद्रा प्रचलित की थी। एक मुहर चांदी की नौ रुपयों के बराबर थी। जहांगीर ने निसार निसार नामक सिक्का प्रचलित किया था जो रुपये का चौथाई मूल्य के बराबर था। तो ये तो था शासन व्यवस्था। नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे मुगल कालीन शिक्षा, साहित्य और कला के बारे में। तब देख लेते हैं क्वेश्चन 120 तक 101 हो गया था। 102 क्वेश्चन है, किस इतिहासकार ने अकबर द्वारा प्रतिपादित दीन इलाही धर्म को, इलाही को एक धर्म बताया है? तो अबुल फजल ने इसको धर्म बताया है। अब्दुल कादिर बदायूं, निजामुद्दीन अहमद, इन्होंने दो ने बताया है विचारधारा। अगला है, अनवार ए सुहैली ग्रंथ किसका अनुवाद है? तो अनवार ए सुहैली ग्रंथ पंचतंत्र पंचतंत्र का है। पंचतंत्र पंचतंत्र जो किताब है उसी को फारसी में किया गया है अनवार ए सुहैली। जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार था। तो जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार था मसूर। कौन था? मसूर। निम्न में से किसके साथ मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा? तो निम्न में गुलबदन बेगम ने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा। है जहां आरा बेगम, नूरजहां बेगम, जेबुना बेगम ने नहीं, गुलबदन बेगम ने। हैं अकबर द्वारा अपनाई गई सुलह ए कुल यानी सार्वभौम शांति तथा भाईचारे की अवधारणा निम्नांकित में से किस पर आधारित थी? तो ये जो सुलह ए कुल जो थी अवधारणा, ये राजनीतिक उदारता एवं धार्मिक सहनशीलता, उदारवादी सांस्कृतिक दृष्टिकोण सभी पर आधारित थी। अगला है प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा स्थित है कहाँ? ग्वालियर में। गुलबदन बेगम गुलबदन बेगम पुत्री थी बाबर की। मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? मुगल प्रशासन में जिले को सरकार के नाम से जाना जाता था। किस सिख गुरु की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार है? तो गुरु तेग बहादुर की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार है। भारत के मुगल शासक बनने पर जहीरुद्दीन मोहम्मद ने क्या नाम रखा? तो भारत के मुगल शासक बनने पर जहीरुद्दीन मोहम्मद ने बाबर नाम रखा। बाबर क्या रखा? बाबर नाम रखा। अकबर के काल में महाभारत का फारसी अनुवाद जिसके निर्देशन में हुआ था वह है फैजी। अकबर के काल में महाभारत का फारसी अनुवाद जिसके निर्देशन में हुआ था वह है फैजी। दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया? तो दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां ने किया। मुसलमान विद्वानों में से हिंदी साहित्य के लिए किसका सबसे महत्वपूर्ण योगदान है? तो अब्दुल रहीम खान खाना का। निम्न तथ्यों में कौन तथ्य ऐसा है जो अकबर को राष्ट्रीय सम्राट सिद्ध करने में सहायक नहीं है? तो अकबर ने इस्लाम धर्म को त्याग दिया, ये तथ्य जो है अकबर को राष्ट्रीय सम्राट सिद्ध करने में सहायक नहीं है। बाकी प्रशासनिक एकता और कानूनों की एक रूपता, अकबर द्वारा सांस्कृतिक एकता का प्रयत्न, अकबर की धार्मिक नीति, ये सभी जो हैं तथ्य ऐसा है जो अकबर को राष्ट्रीय सम्राट सिद्ध करने में सहायक हैं। अकबर द्वारा बनाई गई श्रेष्ठतम इमारतें पाई जाती हैं फतेहपुर सीकरी में। हल्दी घाटी युद्ध 1576 के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य था राणा प्रताप को अपने अधीन लाना। 118 मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार था तो अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार दसवंत था। कौन था? दसवंत। एक सौ उन्नीसवां किसमें हिंद तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय देखने को मिलता है? किसमें? किसमें जो है हिंद तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय देखने को मिलता है तो ये मिलता है शेरशाह के मकबरे में। किसमें? शेरशाह के मकबरे में। और आजकल, आज का अंतिम क्वेश्चन है, शेरशाह के बचपन का नाम था फरीद खां। शेरशाह के बचपन का नाम फरीद खां था। तो ये आज का 120 क्वेश्चन हुए और मुगल शासन व्यवस्था किरण से हुई। कल हम लोग 121 से नेक्स्ट वीडियो में 121 से 100।